आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ ने 13 सितंबर सोमवार को पूरे प्रदेश में सात सूत्रीय मांग को लेकर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन कर ज्ञापन सौंपा है। अंबिकापुर में जिले भर से आए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका के द्वारा शहर में रैली निकालकर एक दिवसीय प्रदर्शन का आयोजन किया गया। वहीं सात सूत्रीय मांगों को लेकर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ ने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है।
आज हम लोग हम लोग की जो सात सूत्रीय मांग है उसको लेकर के पूरे देश में अपने अपने जिला मुख्यालय में कलेक्टर के माध्यम से प्रधानमंत्री को और माननीय मुख्यमंत्री को ज्ञापन दे रहे हैं। हाँ, आज का जो मुख्य मुद्दा है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाएँ जो हैं 2 अक्टूबर 1975 से महिला बाल विकास की शुरुआत हुई है। एक स्कीम वर्कर से स्कीम वर्कर्स के रूप में शुरू हुई है किंतु आज कम से कम सैंतालीस साल हो चुका सैंतालीस साल चल रहा है। इसके बावजूद भी आज हमारे कार्यकर्ता सहायिकाओं को और मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को जो सरकार काम करा रही है उसके एवज में हम लोग को संतुष्टजनक मानदेय नहीं मिल रहा है। इसलिए आज का जो धरना प्रदर्शन है, सरकार को चेताने के लिए इस मंच के माध्यम से आज का धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। और मुख्य रूप से यह है कि हम लोगों को शासकीय कर्मचारी घोषित किया जाए और जब तक शासकीय कर्मचारी घोषित नहीं करता है तब तक तब तक हमें न्यूनतम मानदेय दिया जाए। यदि इसके बाद मांग पूरी नहीं होगी तो हम आने वाले समय में फिर धरना प्रदर्शन करेंगे। बार बार हम सरकार को धरना प्रदर्शन के माध्यम से हम अपनी बातों को, ज्ञापन को रखते रखते रहेंगे और उनको बताते रहेंगे।
दरअसल आंगनवाड़ी सहायिका संघ ने शासकीय कर्मचारी घोषित कर सामाजिक सुरक्षा देकर उन्हें उचित श्रेणी में शामिल करने, केंद्र सरकार द्वारा न्यूनतम वेतन अठारह हजार, सहायिका को नौ हजार प्रति माह देने, नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्रों को प्री प्राइमरी स्कूल में बदलने पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को प्री प्राइमरी टीचर व सहायिका को प्री प्राइमरी असिस्टेंट टीचर के शिक्षण के अनुभव पर उनकी शैक्षणिक योग्यता को देखते हुए प्रशिक्षण देकर पदोन्नति करने समेत अन्य मांगों की ओर शासन का ध्यान आकर्षित किया। वहीं एक दिवसीय धरना प्रदर्शन को सफल बनाने के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं ने एकजुट होकर जमकर नारेबाजी की। साथ ही मांग पूरी नहीं होने पर आने वाले दिनों में उग्र आंदोलन करने की चेतावनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ ने दी। गौरतलब है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता द्वारा इसके पूर्व भी कई बार सात सूत्रीय मांगों को लेकर आंदोलन किया जा चुका है। बावजूद इसके सरकार उनकी मांगों पर ध्यान नहीं दे रही है, जिसके विरोध में एक बार फिर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ ने एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन कर सरकार का ध्यान आकर्षित करने का प्रयास किया है।